स्वागत है आप सभी का EDUCATION OF AYURVEDA में। आज फिर से आप सभी के बीच में एक बहुत ही बड़ी अपडेट के साथ हैं और इस वीडियो में बात करेंगे आप आयुर्वेद जो स्टाफ नर्स हैं, यूनानी स्टाफ नर्स हैं, उनकी जो प्रारंभिक परीक्षा होने वाली थी 22 मार्च को, उससे संबंधित अपडेट आप सभी को देने वाले हैं और फुल प्रूफ जो आपका अपडेट है आपको यहाँ पे मिलेगा। पूरी जो आयोग की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उससे अपडेट आपको निकाल के बताएंगे। जो लोग कह रहे थे कि नहीं परीक्षाएं नहीं होनी है, क्या होना है, ऐसा नहीं वैसा नहीं, कई लोग को ये लगता था कि नहीं कोर्ट ने रोक लगाया हुआ है। तो जब हमने कहा था कि जब परीक्षा की जो तिथि है बोर्ड जो आयोग है उसके द्वारा दे दी गई है तो परीक्षाएं होनी तय हैं। अब आयोग के कुछ व्यक्तिगत कारण हैं जिसके वजह से परीक्षाओं की जो तिथि है स्थगित की गई है। ऐसा नहीं है कि परीक्षा निरस्त हुआ है, परीक्षा की नई जो तिथि है फिर से जल्दी ही घोषित हो हो सकती है। मेरे अनुसार जो है चुनाव के कारण या चुनाव के चलते जो है परीक्षाओं की तिथि जो है स्थगित की जा रही है। अब हम आपसे बात करते हैं कि इन परीक्षाओं की तिथि स्थगित क्यों की गई। तो आपको अगर ऑफिशियल नोटिस देखनी है तो आप देख सकते हो यहाँ पे होम पेज खुला हुआ है आपका, uppsc जो है उसका होम पेज खुला हुआ है, जो आयोग आपकी भर्ती निकालता है उसका होम पेज खुला है। आप डायरेक्टली जो है यहाँ से जो इम्पोर्टेंट नोटिस है वो आप यहाँ से देख सकते हैं। सिंपली आपको क्या करना है, नोटिस बोर्ड पे क्लिक करना है। जो ही आप आएंगे रिक्रूटमेंट डैशबोर्ड दिखेगा, इंपॉर्टेंट अलर्ट्स दिखेगा, नोटिस बोर्ड पे आएंगे तो अभी जो यहाँ पे पहले ही जो विजिबल हो रहा है 15 मार्च का जो नोटिस है यहाँ पे विजिबल हो रहा है। आप इसको यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे, क्लिक करेंगे तो ये कुछ समय बाद डाउनलोड हो जाएगा और उसके बाद से आप यहाँ से इसको ओपन करके देख सकते हैं। ठीक है, तो जब इस नोटिस को आप डाउनलोड करोगे तो कुछ इस हिसाब से यह खुलेगा। देखते हैं, एक मिनट। जब नोटिस डाउनलोड हो जाएगा तो इस तरह से खुल के आएगा। तो आप देख सकते हैं कार्यालय लोक सेवा आयोग उत्तर प्रदेश द्वारा जो नोटिस है 15 मार्च को यहाँ पे जारी किया गया है और बाकायदा लिखा हुआ है, बस आपकी परीक्षाएं स्थगित नहीं हैं, बहुत सारे जो एग्ज़ाम होने वाले थे वह स्थगित हैं। आप देख सकते हैं एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित की जाने वाली आगामी प्रारंभिक परीक्षाएं स्टाफ नर्स, जिसमें यूनानी आयुर्वेदिक पुरुष महिला परीक्षा 2023, सहायक नगर नियोजक, एक इनकी भी परीक्षा है, सहायक नगर नियोजक परीक्षा 2023 तथा अपर निजी सचिव परीक्षा 2023 जो है शॉर्ट हैंड टाइपिंग व स्टाफ नर्स एलोपैथी पुरुष महिला मुख्य परीक्षा, इनकी जो मुख्य परीक्षाएं जो होने वाली थी मार्च में उसे भी अपरिहार्य अपरिहार्य कारणों से स्थगित की जाती है। मतलब कि ऐसे कारण हैं जो अचानक से चले आए, जिनको टाला नहीं जा सकता है, उस कारण परीक्षा की तिथि को स्थगित किया गया। फिर इस चीज़ पे आप ध्यान दीजिएगा, एतदर्थ नया संशोधित परीक्षा कैलेंडर शीघ्र अतिशीघ्र जारी किया जाएगा। इसमें साफ-साफ लिखा हुआ है बहुत ही जल्दी नई परीक्षा का जो कैलेंडर है वो जारी किया जाएगा, जिसमें आपकी प्रारंभिक परीक्षा और मुख्य परीक्षा की जो तिथि है वो मेंशन होगी। तो जहाँ तक मेरा मानना है कि चुनाव ज्यों ही खत्म होंगे त्यों ही आपकी परीक्षा की जो तिथि है वह घोषित कर दी जाएगी। परीक्षा तिथि तो घोषित हो जाएगी, लेकिन चुनाव के बाद ही आपकी परीक्षा होगी। अब बात करते हैं जो परीक्षाएं हमारे द्वारा जो कराई जाने वाली थी उसकी बात कर लेते हैं कि हमने आपको बताया था कि हम जो है अपने ऐप पर, AyurBhaskar App पर जो स्टाफ नर्स हैं उनकी एक प्री एग्ज़ाम कराने वाले हैं, जिसमें हमने बताया था प्री एग्ज़ाम का जो डेट बताया गया था हमारे द्वारा, वह बताया गया था कि 19 मार्च है। 19 मार्च को हमने डेट बताया था, 19 मार्च को हम प्री एग्ज़ाम कराएंगे, ऐसा हमने कहा था। तो एक चीज़ और इसमें हम भी थोड़ा सा बदलाव करेंगे, क्योंकि हम जो एग्ज़ाम कराने वाले हैं वह हम यह चाहते हैं कि आपका जो एग्ज़ाम है आयोग के परीक्षा पैटर्न पे चल रहा है, तो आयोग के परीक्षा पैटर्न के साथ ही यह चलेगा। तो इसलिए संशोधन हमारे में थोड़ा सा बस ये है कि हमारा जो एग्ज़ाम है, जो प्री एग्ज़ाम जो कराने का जो समय था, समय सीमा, उसको भी हम आगे लेकर चलते हैं ताकि आपकी जो तैयारी है और बेहतरीन हो जाए। और हम भी आयोग के हिसाब से ही अपनी जो परीक्षाएं जो हमारी 19 मार्च को होने वाली थी, अब हम मार्च के बाद अपनी नई जो एग्ज़ाम की जो डेट है, एग्जैक्ट डेट, उसका अनाउंसमेंट करेंगे और तब जा कर के आपको वो जो परीक्षा से रिलेटेड जो क्वेश्चन है उसको दिया जाएगा और वो एग्ज़ाम जो है मार्च के बाद ही हमारे द्वारा भी कराया जाएगा। हमारे इंस्टीट्यूट ने यह निर्णय लिया है और आपको यह बताने में हमें संकोच नहीं हो रहा है कि आपकी जो परीक्षा तिथि है जो स्थगित की गई है वह चुनाव के बाद से फिर से नई परीक्षा तिथि जो है मिल जाएगी। आपकी परीक्षाएं जो है तय तिथि पर हो जाएंगी, क्योंकि आयोग ने उसमें मेंशन किया है कि शीघ्र अतिशीघ्र जो है आपकी परीक्षा तिथि घोषित होगी। तो जैसे ही उनकी परीक्षा तिथि घोषित होती है तो उन्हीं के आसपास हम जो परीक्षा उनकी होगी उनसे 4 से 5 दिन पहले हम अपनी परीक्षा कराएंगे अपने ऐप पर, ताकि जो क्वेश्चन आपको दिए जाएं वह आयोग के परीक्षा पैटर्न से सटीक जा करके मिले और आपको लाभ हो। अगर अभी हम प्रश्न दे देते हैं तो हमारा नुकसान ये होगा कि हमारे जो क्वेश्चन है वो लीक हो सकते हैं और दूसरे जो लोग हैं उनको लाभ प्राप्त हो सकता है। तो ऐसा नहीं चाहते हैं। और बार बार हम बता रहे हैं आपको, जो भी एग्ज़ाम हम कराएंगे अपने यहाँ पे वो फ्री ऑफ कॉस्ट होगा, फ्री ऑफ कॉस्ट होगा, मतलब निःशुल्क होगा, कोई पैसा आपको नहीं देना है, कोई पैसा आपको नहीं देना है। आपने कहीं भी पढ़ा हुआ है तो उससे कोई मतलब नहीं है, आपको कोई शुल्क नहीं देना होगा। ये चीज़ दिमाग में रखिएगा, कोई शुल्क नहीं देना है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। लेकिन परीक्षा जो है आपकी आयोग की जो ही परीक्षा कैलेंडर जारी होता है उससे चार से पाँच दिन पहले ही हम एग्ज़ाम कराएंगे, ताकि आपके जो भी डाउट्स हैं, जो भी एग्ज़ाम से रिलेटेड जो तैयारी है वो सारी जो बेहतरीन हो और आप परीक्षा बहुत ही अच्छे तरीके से दे करके आएँ। एक चीज़ और बता दें, बहुत सारे लोगों को ये लगता था कि नहीं परीक्षाएं जो हैं होनी ही नहीं है, तो दो चीज़ें हम बता दे रहे हैं आपको, ये परीक्षा होगी, आप हमारे साथ बने रहिए, तैयारी करते रहिए, परीक्षाएं होंगी और हम सबके कमेंट भी पढ़ रहे हैं, बहुत सारे कमेंट भी आ रहे हैं तो उनका भी जवाब दिया जाएगा, लेकिन आप अपनी तैयारी करना ना छोड़िए। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, अभी भी आपके पास, आप समझ लीजिए जितने एग्जाम लेट हो रहे हैं, बेहतरीन आपके पास चांस बन रहा है, तैयारी अच्छी हो सकती है, समय मिल रहा है, तो आप एकदम अस्थायी रूप से एक भी विषय को मत छोड़िए, पकड़ बनाए रखिए, क्योंकि अचानक भयानक में अगर परीक्षा हो जाएगा तो रिजल्ट भी भयानक आ सकता है। तो इसलिए तैयारी बेहतरीन करते रहिए और किसी की नहीं सुनना है, आपको तैयारी करते रहना, परीक्षाएं हो जाएंगी, इसमें कोई संदेह नहीं है। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।